खराब रिव्यू के बाद भी सल्मान खान बने बॉक्स आफिस के सिकंदर तीन दिन में रेस्टीन की कमाई एक सव करोड के पार सल्मान खान की फिल्म रेस्टीन को रिलीज हुए तीन दिन बीत चुके हैं सल्मान खान के लिए ये फिल्म बॉक्स आफिस के लिहाज से बड़ी चुनौती मानी जा रही है दुनिया भर में फिल्म के टिकट की इड़वांस बुकिंग चल रही है इद के मौके पर रिली जिस फिल्म का दर्शकों के बीच जब दस्त क्रेज देखने को मिल रहा है कोई नई बात नहीं है इस से पहले बजरंगी भाई जान सुल्तान और एक था टाइगर ने भी तीन दिन में 100 करोड रुपे से ज्यादा का बिजनेस किया है बात करें रेस्टीन की तो फिल्म ने पहले दिन करीब 39 करोड रुपे की कमाई की इसी के साथ यह साल 2018 की पहले दिन सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी ट्रेड रमेश बाला के अनसार रेस्टीन ने दूसरे दिन यानि शनिवार को 38.1 करोड रुपे की कमाई की तीसरे दिन यानि रविवार को फिल्म के खाते में तकरीबन 38 करोड रुपए आए हैं इसी के साथ पहले वी करिंड पर सल्मान खान की इस फिल्म ने 105 करोड रुपए का बिजनेस कर डाला है फिल्म का बजटे 150 करोड रुपए बताया जा रहा है फिल्म को हिट होने के लिए कम से कम 200 करोड रुपए कमाने होंगे और सल्मान का जादू अगर ऐसे ही बरकरार रहता है तो अगले तीन दिनों में फिल्म 200 करोड का जादूई आंकडा भी पार कर लेगी सल्मान की रेस्टीन ने बॉलिवोड के किंग खान की फिल्म जब हैरी मेट से जल के ओविल टाइम कलेक्शन को महज दो दिन में ही पीछे छोड़ दिया है फिल्म का लाई फट टाइम बिजनेस कुल 22.50 करोड रुपए रहा था प्रेस्टीन को रेमोड हिसुजा ने निर्देशित किया है सल्मान खान और रमेश तौरानी मिलकर इसे प्रोड्यूस किया है प्रेस्टीन में सल्मान के आलावा बॉबी दियोल, अनिल कपूर, जैकलीन फर्नांडेस, साकिब सलीम और डेजी शाह है फिल्म 4000 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है